हेलो स्टूडेंट, आ गए आप लोग? बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत बहुत शुक्रिया, प्रेम पूर्वक thank you. सुबह के आठ बज चुके हैं। सुबह आठ बजे आप देखते हैं कि kaksha 10 की एनसीईआरटी गणित शुरू हो जाती है। आज बड़ा ही इंटरेस्टेड टॉपिक है। ये सीढ़ी देख रहे हो ना, ये काहे लिए बनाई गई है पता है आपको? नहीं पता है, अभी मैं बताता हूँ। ये एक श्रेणी है, श्रेणी जिसे हम लोग arithmetic progression या फिर समांतर श्रेणी बोलते हैं। ये वही चीज़ मैंने यहाँ पे बनाया है। अब मैं आपका इससे परिचय करवाऊंगा, रूबरू कराऊंगा। जल्दी से सभी बच्चे आ जाएं। देखो मोहित जी जुड़ गए हैं, संजीत जी जुड़ गए, सौरभ जुड़ गए, प्रियंका, अनुज, सुधांशु जी, सभी को बहुत बहुत धन्यवाद। अभी अभी सुशील जी भी जुड़ गए हैं, सौरभ फिर से भाई ये सौरभ, इनका कुछ और नाम है, आगे चेंजिंग है दोनों में। और कौन कौन जुड़ गए हैं? कोमल जी, बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी बच्चों को। आगे बढ़ते हैं फिर हम सभी समांतर श्रेणी एकदम शुरू से स्टार्ट करेंगे भाई। दीपक कुशवाहा भी जुड़ गए, दीपक जी बहुत बहुत thank you आपको भी। अ, तो हम सोच रहे हैं कि एक मिनट और वेट कर लें, कुछ और भी बच्चे आ जाएं जिससे कि ज़्यादा बेहतर क्लास हो सके। हाँ, ज़्यादा बेहतर क्लास हो सके। चलें आगे, तो चल भैया शुरू कर देते हैं हम लोग समांतर श्रेणी। इनको देखिए आप, दोनों में क्या अंतर है, दोनों में क्या अंतर लग रहा है आपको? कोई अंतर लग रहा है? कोई अंतर लग रहा है? इनके जो सभी सीढ़ी के डंडे हैं वो दो सेंटीमीटर के हैं, ये भी दो हैं, ये सभी दो दो सेंटीमीटर के ये सीढ़ी के डंडे हैं। कितने के हैं? दो दो सेंटीमीटर। लेकिन इसमें क्या है भाई साहब, इसमें कुछ अलग है। इसमें दो दो सेंटीमीटर के नहीं है, इसमें ये थ्री का है, ये टू पॉइंट नाइन, ये zero point two point eight, two point seven, two point six, मतलब सब एक दूसरे से क्या हैं, अलग हैं, एक दूसरे से अलग हैं, सब अलग हैं, थोड़ा बहुत कम ज़्यादा है ना। मतलब एक सीरियल में देखो ये जीरो पॉइंट वन सेंटीमीटर इससे कम है, zero point one, zero point one, मतलब सभी में क्या है, जीरो पॉइंट वन सेंटीमीटर का कॉमन डिफरेंस है, जिसे सार्वंतर बोलते हैं। ठीक है दीपक कुशवाहा जी, चल तो रहा है यार, क्लास तो चल रही बाबू, ठीक है, कोई दिक्कत है तो बता दो।
नो प्रॉब्लम ना। चलो, तो ये चीज़ें समझ में आ रही है आपको कि नहीं आ रही? आ रही ना? ओके गुड, ठीक है। अब इसको हम थोड़ा और एक्सप्लेन करते हैं, थोड़ा और अच्छे से, थोड़ा आसान भाषा में एक्सप्लेन करें। अ, जैसे यहाँ पे आप ध्यान दो, मैं इसको मिटा दूं तब फिर आप आगे बढ़ो, तब आपको और अच्छे से समझ में आए। ये थोड़ा समझ में आया होगा। ये सभी क्या है, एक सीरियल में कम हो रहे हैं। जैसे आप गिनती ले लो, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस, ऐसे आप गिनती ले लो, तो उसमें हम आपको दिखाते हैं। आखिर हमारा आज का मकसद है आपको समझाना कि ये समांतर श्रेणी क्या होता है, अर्थमेटिकल प्रोग्रेशन क्या होता है। क्योंकि आज इंट्रोडक्शन का चैप्टर है आपका, समांतर श्रेणी का पहला चैप्टर है। जो बच्चे अगर कंपटीशन भी तो उनके लिए भी क्या होगा, ये महत्वपूर्ण होगा। अगर थोड़ा बफरिंग करेगा तो जाना मत बाबू, हाँ जाना मत भाग के। अगर थोड़ा बफरिंग करेगा तो जाना मत बाबू। चलो, हम बात कर रहे हैं समांतर श्रेणी। क्या बात कर रहे हैं? समांतर श्रेणी, जिसे इंग्लिश में arithmetic progression बोला जाता है। इसके कुछ एग्जाम्पल देखिए, आपको सब समझ में आ जाएंगी चीज़ें। जैसे मैंने लिखा one two three four five dot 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 dot, ये हंड्रेड, कुछ भी मान लो, कहीं तक लिख लो। अब मुझे एक बात बताओ, इसमें आपको कुछ समझ में आ रहा है? अभी आपको कुछ नहीं समझ में आया होगा। अनुपम यादव जी मैं देख पा रहा हूँ बच्चा आपको, अनुपम यादव जी मैं आपका देख पा रहा हूँ कमेंट, आप जुड़ गए हैं, बहुत अच्छी बात है। अगर आप दूसरे पद से प्रत्येक पहला पद घटाइए तो आपको मिलेगा कि इसमें एक समानता है। क्या है? इक्वलिटी है। जैसे देखो, अगर मैं दो में से एक घटाऊं तो क्या आएगा? वन आएगा ना। अगर मैं इसको देखो, तीन में से दो घटाऊं तो एक आएगा ना। अगर मैं चार में से तीन घटाऊं तो एक आएगा ना। भाई बोलो आएगा कि नहीं? अगर मैं पाँच में से चार घटाऊं तब भी क्या आएगा बच्चा? वन आएगा। अगर ऐसी कहीं कंडीशन होती है, एक ऐसी सीरीज जिसमें प्रत्येक दूसरे पद से पहले वाला पद घटाए, जैसे चार से तीन, तीन से दो, दो से एक, तो हमेशा क्या आए? वन नहीं कि वन आए, एक समान नंबर आए। जैसे यहाँ पे वन आया, वन आया, वन आया, वन आया, हर जगह वन आएगा, आगे बढ़ोगे तब भी वन ही आएगा। ये क्या एक समांतर श्रेणी है। इसी को समांतर श्रेणी बोलते हैं, arithmetic progression बोलते हैं।
आ रहा ना समझ में अनुपम यादव, दीपक। एक और सीरीज देखो दूसरा, जैसे मैंने लिखा आठ, ये दस, ध्यान दो, दस, बारह, चौदह, सोलह, डैश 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 मैंने लिख दिया टू थाउजेंड। अब यहाँ पे ध्यान दो, यहाँ पे ध्यान दो बच्चा, बहुत ही प्यार से देखो बाबू। अब देखो क्या होता है, अगर हम टेन से एट को सब्ट्रैक्ट करें, हाँ, तो दो आएगा। अगर हम ट्वेल्व से टेन को सब्ट्रैक्ट करें तो दो आएगा, इसमें से इसको करें तो दो आएगा, इसमें से इसको करें तो दो आएगा। मतलब क्या समझ रहे हो भाई, हर एक दूसरे पद से पहला पद घटाने पे क्या आ रहा है, वन आ रहा है, वन आ रहा है, दो आ रहा है ना, इसमें दो आ रहा है, इसमें एक आ रहा था। तो आप कहोगे कि समांतर श्रेणी क्या होता है, फिर एक में तो दो आ रहा है, एक में एक। देखो बाबू लाइट चली जा रही, ठीक है, आ, लाइट थोड़ा डिस्टर्ब कर रही है, इसलिए अगर क्लास डिस्टर्ब होती है तो माफ़ी चाहते हैं, लेकिन आप क्लास छोड़ के मत जाना, ठीक है ना। थोड़ा सा मान लो बफरिंग करेगा तो भी आप देख लेना, जाना मत, ठीक ना। देखोगे ना, नहीं जाओगे ना। अनुपम यादव जी मैं देख पा रहा हूँ, दीपांशु जी मैं आपका कमेंट देख रहा हूँ, नो प्रॉब्लम। अब चल रहा है ना, बोल दो जल्दी से यस। चलने लगा तो सभी बोल दो यस। अब देखो मतलब समझो, आज मैं सिर्फ समझाऊंगा समांतर श्रेणी किसे कहते हैं। देखो आ भी गई यार, ये एकदम हैरान करके रख दिया इसने, आ रही जा रही तो थोड़ा मतलब डिस्टर्बेंस हो जाता है। इसमें देखो दूसरे पद से पहला पद घटाने पे प्रत्येक में वन आ रहा है, इसमें प्रत्येक में टू आ रहा है। ये सभी क्या है, एक समान नंबर है। देखो दो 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 दो, मतलब एक समान नंबर है ना। ये समांतर श्रेणी के उदाहरण है। क्या है ये? ये समांतर श्रेणी के उदाहरण हैं, ठीक है। अब आप लोग कहोगे ऐसा ही समांतर श्रेणी होता है कि दूसर का पद पहले पद से घटाने पे समांतर श्रेणी होता है। देखो ऐसा नहीं है, ये कई कंडीशन में होती है। सभी कंडीशन को हमें क्या करना है, समझना है। जब कोई एक सीरीज बनती है, मतलब श्रेणी जिसे हिंदी में बोलते हैं, और उनमें कोई एक विशेष नंबर जो है वो क्या हो जाए, कॉमन डिफरेंस हो जाए, कॉमन डिफरेंस जो कि सब में इक्वल हो, उसी को समांतर श्रेणी कहते हैं। अभी डेफिनेशन लिखवाऊंगा, फार्मूले भी लिखवाऊंगा, बच्चा ध्यान दो, प्यार से समझो। जैसे मैंने लिखा हंड्रेड, ये सेवन जीरो सेवेंटी, समझ में आ जाएगा तो बता देना कि हमें समझ में आ गया, आप मत बताओ। हाँ चलो चालीस, ये दस, दस के बाद कहाँ जाएगा ये, माइनस तीस, नहीं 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 माइनस बीस, क्यों भाई सब में तीस तीस का डिफरेंस है ना, डॉट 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 ये अनंत तक जाएगा।
आप लोग जल्दी से बताओ क्या ये समांतर श्रेणी है, जल्दी से बोलो यस। भाई दीपांशु जी जल्दी करो, क्या ये समांतर श्रेणी है? अगर हाँ तो बोलो यस, अगर नहीं तो बोलो नो। ये उदाहरण फर्स्ट है। सेकेंड नंबर में भाई जल्दी करो, देखो अनुपम का उत्तर भी आ गया। सुधांशु जल्दी बताओ सभी, देखो कुछ बच्चों के कमेंट हाइड हो रहे हैं, उनके कमेंट यहाँ पे नहीं दिख रहे हैं, तो इसलिए हम हो सकता है उनका नाम ना बोलें। बोलो यार, शर्माओगे इसे तो फिर कहाँ काम चलेगा, फिर बैठे रहो शर्माते ही रहो, क्या मतलब है ना। हम्म एक और एग्जाम्पल देख लीजिए, फिर मैं अलग तरह से बताता हूँ। संजीत कुमार बच्चा तुमको मैं क्या करूँ, कैसे समझाऊँ बताओ। आगे देखो एक और एग्जाम्पल है, सौ, एक सौ पचास, दो सौ, दो सौ पचास डॉट डॉट डॉट। अब देखो इसका मतलब समझो, अगर ये समांतर श्रेणी है तो आप ए लिख के कमेंट करो, अगर ये समांतर श्रेणी नहीं है तो आप बी लिख के कमेंट करो। चलो जल्दी से, अगर ये समांतर श्रेणी है तो ए लिख के कमेंट करो, अगर नहीं है तो बी लिख के कमेंट करो। चलो जल्दी से रेडी हो जाओ भाई। संजीत कुमार पहला समांतर श्रेणी है, आपका उत्तर गलत है। Chhotu study team, Chhotu study learn, ये पांच क्या लिख रहे हो यार। देखो इनमें कॉमन डिफरेंस करो बच्चा, अगर इनको घटाओगे तो तीस आएगा बाबू, इनको घटा लो कैसे, अरे सौ से सत्तर घटाओगे तीस आएगा ना, सत्तर से चालीस घटाओगे तब वो तीस आएगा, और अगर तुम चालीस से दस घटाओगे तब भी क्या आएगा, तीस आएगा। अगर बच्चा दस से ये माइनस बीस घटाओगे, हाँ दस से क्या करोगे, माइनस बीस घटाओगे तब वो क्या आएगा, तीस आएगा। कैसे, अरे दस से माइनस तीस घटा लो बीस, ब्रैकेट खुलेगा अंदर में ये माइनस माइनस प्लस तीस आएगा। मतलब कि एक इक्वलिटी आ रही कि नहीं आ रही, इसका मतलब ये समांतर श्रेणी है। राकेश रावत जी, राकेश जी बिल्कुल रेडी हैं आप, आपको समझ में आ रहा है मुझे पता है। फिर ये क्या है, समांतर श्रेणी है ना, ठीक है, इसमें कोई डाउट, एनी प्रॉब्लम नहीं ना, नो प्रॉब्लम। चलो गुड, आगे बढ़े ना हम लोग, सब ठीक ठाक है ना एकदम। थोड़ा सा लाइट कम पड़ रही मुझे लग रहा है।
अगर दूसरे वाले में चलें, 150 से 100 घटा लो बच्चा, 50 आएगा बाबू। ये 200 से 150 घटाओगे 50 आएगा, इसमें से इसको घटाओगे 50 आएगा। यानी आपका जो कॉमन डिफरेंस है इसमें, जिसे सार्वांतर बोलते हैं, 50 है, इसमें कॉमन डिफरेंस 30 है। अगर ऐसी स्थिति बनती है तो ये क्या है, समांतर श्रेणियां हैं। क्या है ये? ये समांतर श्रेणियां हैं अगर ऐसी स्थिति बनती है तो, अन्यथा नहीं है। अब एक और एग्जाम्पल देख लो, जब हम लोग लगे हैं तो इसको एकदम क्लियर कर लें, जिससे आपको कंफ्यूजन ना हो कहीं। हाँ, और हाँ ध्यान रहे, ये क्लास डेली सुबह 8 बजे लाइव होती है इस टाइम पे। इसका समय चेंज करने का कुछ कार्यक्रम चल रहा है, बच्चे नहीं जुड़ पाते, स्कूल चले जाते हैं। तो आप कमेंट करके बताना कि आप कितना बजे खाली रहते हो लाइव देखने के लिए, मतलब जो देख सको कितना बजे, दोपहर 12 बजे के बाद कितना बजे। हाँ चलो एक और एग्जाम्पल ले लो। अगर मैंने लिखा यहाँ पे 1050 और यहाँ पे मैंने लिखा 950, यहाँ पे लिखा 850 और यहाँ पर मैंने लिख दिया 700, फिर यहाँ मैंने क्या लिख दिया 300। अब बोलो ये समांतर श्रेणी है? अगर है तो आप बोलोगे पी लिख के कमेंट करोगे, और नहीं है तो क्यू। क्या ये arithmetic progression है? यस और नो, जवाब दीजिए और जल्दी कीजिए। चलिए अगला एक एग्जाम्पल लिखिए, उसके बाद फिर मैं आपको बताता हूँ। इतना समझ में आया ना? चलो ठीक है। इसमें और भी बहुत सारे एग्जाम्पल हैं जो कि आपके बुक में दिए गए हैं, अगर आपके पास class 10th की एनसीईआरटी किताब है तो। हाँ है ना बच्चा? देखो एक और एग्जाम्पल है, minus one point zero, minus one point five, minus one point, two point zero, minus two point five, dot dot dot. ये समांतर श्रेणी है कि नहीं है? देखो इसमें आ, कोई पी किया है, संजीत बोल रहे हैं पी, राकेश रावत का गलत है, अनुपम का भी सही है। भाई संजीत का सही ना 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 ना, सॉरी सॉरी सॉरी, ये समांतर श्रेणी नहीं है बच्चा, ये नहीं है, ठीक है। राकेश रावत का सही है, अनुपम संजीत का गलत है, अनुपम संजीत का गलत है, ये तो समांतर श्रेणी नहीं है। आप पूरा क्यों नहीं देख रहे हो? इनका कॉमन डिफरेंस सौ है, इनका भी सौ है, लेकिन बच्चा इनका तो बढ़ गया डेढ़ सौ हो गया ना, इनका तो बढ़ के और तीर मार लिया चार सौ हो गया, तो कॉमन डिफरेंस इक्वल कहाँ है? आप थोड़ा नज़र तो दौड़ाओ ना, ठीक है। तो ये समांतर श्रेणी नहीं है, क्या है ये? ये समांतर श्रेणी नहीं है, बस आपको इतने ही मतलब है, क्या है उससे नहीं मतलब है, समझ गए ना भाई? चलो ठीक है, आगे बढ़ते हैं, ध्यान दीजिए। अगला एक एग्जाम्पल मैंने दिया है, हाँ ये बताओ इसका कॉमन डिफरेंस तो पता हो गया ना आपको। इसमें देखो अगर सब्ट्रैक्ट करो तो कितना आएगा भाई, माइनस वन पॉइंट फाइव से बच्चा माइनस वन पॉइंट जीरो घटाना है, तो बाबू अगर इनको आप सब्ट्रैक्ट करोगे तो घटाना है ना, और ये भी माइनस है में है, ऐसे करना है। One point five plus one point zero हो जाएगा, ये माइनस में रहेगा, माइनस जीरो पॉइंट फाइव आएगा। कितना आएगा? माइनस जीरो पॉइंट फाइव आएगा। ये भी क्या आएगा? माइनस जीरो पॉइंट फाइव आएगा, ये भी माइनस जीरो पॉइंट फाइव आएगा। अब मुझे ये बताओ तुम लोग, चलो कि इसमें कॉमन डिफरेंस क्या है, सार्वंतर क्या है? अनुपम रावत, राकेश भाई गलत है, सब लोग का गलत है, तुम सब लोग का गलत है। क्यों गलत है? क्योंकि आप माइनस नहीं लगा रहे हो। हाँ देखो ये ये घटेगा तो यही कंडीशन बनेगा ना, ये माइनस में है, ये भी माइनस में है, तो माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, ये गिनती बड़ी है उसी का चिन्ह आएगा, तो आंसर माइनस में आएगा, बाकी ठीक है। समझ गए ना? सुबह के टाइम में बच्चे बहुत कम जुड़ते हैं, kaksha 10 वाले पता नहीं कहाँ नानी के ननी उरे चले जाते हैं यार, कुछ समझ में नहीं आता है। नहीं पढ़ना चाहते हो लाइव मत पढ़ो, हाँ नहीं पढ़ाए हम, बस यही बोल दो, ठीक है। तो ये क्या हो गया बाबू, ये हो गया आपका क्या हो गया, समांतर श्रेणी आप सीख गए, है ना। अब हम कुछ अगर आपके एग्जाम्पल बुक से करवा दें तो आप समझ जाओगे कि नहीं, समझ जाओगे ना, ठीक है। लेकिन अभी हम इतनी जल्दी नहीं चलेंगे, हम ऐसे पढ़ाएंगे जिससे कि तुम कभी ना भूलो, ज़िंदगी में ना भूलो। याद रखो कि pvrstudy में rajkumar सर ने हमें समांतर श्रेणी पढ़ाया था कभी, और कभी लाइफ में ना भूलोगे। चलो एक और सवाल लिख लो। kaksha 10 की एनसीईआरटी गणित में ये बाबू आपका एग्जाम्पल दिया बच्चा। हाँ हाँ, एक बात और यहाँ पे हम आपका परिचय करवा दें, पहले आप लिख लो तब एग्जाम्पल और करें। हाँ नहीं, पहले एग्जाम्पल कर लो तब बाद में लिखवाएंगे। लिखो तीन बटा दो, एक बटा दो, माइनस एक बटा दो, तीन बटा दो। और ये केवल एग्जाम्पल हो रहा है, अभी मैं एक्सरसाइज नहीं शुरू किया। One upon two minus one upon two minus three upon two. पहले ये बताओ क्या ये समांतर श्रेणी है? चलो बोलो, क्या यह समांतर श्रेणी है, यस या नो? बोलो जल्दी करो। है? और अगर ये है, अगर ये समांतर श्रेणी है तो इसमें प्रथम पद ए और अंतिम, ओ सॉरी, कॉमन डिफरेंस जो होता है सार्वांतर बताओगे। चलो भाई देखो, मुकेश का उत्तर आ गया, प्रियंका, प्रांजल, अंकिता सिंह, सुधांशु, पवन, बहुत अच्छे, वेरी गुड। संजीत कुमार का भी आ गया। देखिए कुछ कमेंट हाइड हो रहे हैं, कुछ कमेंट शो हो रहे हैं, ठीक है, बहुत अच्छे, वेरी गुड बच्चे। ये समांतर श्रेणी है कि नहीं है? चलो देखते हैं, कैसे जानते हैं। हम प्रत्येक दूसरे पद से पहला पद घटाएंगे, यही करते हैं, पहले से दूसरा नहीं घटाओगे, ठीक है, मतलब कुछ भी कर लो। चलो घटा लो, घटाना तो आपको आता है, तीन बटा दो माइनस एक बटा दो घटाओगे बच्चा तो ये दो बटा दो बराबर एक आएगा, एक आएगा ना। अगर हम इसमें बात करें अगले में, इसमें भी देख लो, पहले हम इसका सलूशन कर लें फिर आगे जो मैंने बोला उसको करेंगे। अगर हम माइनस एक बटा दो से एक बटा दो घटाएं तो कुछ ऐसे बनेगा। क्यों भाई साहब, ऐसे बनेगा ना बाबू, ऐसे ही बनेगा ना, ऐसे ही दिया है कुछ और दिया है, ठीक है। हाँ मैंने सही घटाया ना, ठीक है, नॉट प्रॉब्लम। अब ये माइनस माइनस जुड़ते हैं बच्चा, तो बाबू ये क्या हो जाएंगे, माइनस। और हाँ एक बटा एक चीज़ और यहाँ पे ध्यान दो, इसमें हमने क्या किया, दूसरे से पहला घटाया ना, इसमें हमने पहले से दूसरा घटाया था, तो हम एक ही तरीका अपनाएंगे, चाहे तो पहले से दूसरा पद घटाएं या दूसरे से पहला घटाएं, अलग-अलग तरीका नहीं अपनाएंगे। हमने इसमें पहले से दूसरा घटाया था, तो इसमें भी आप क्या करोगे, पहले से दूसरा घटाओ, ये ऐसे करो। पहला पद चूंकि प्लस में है, ये भाई प्लस में है, ये माइनस में है, तो हम पहले से दूसरा घटाएंगे, ठीक है, हम ऐसे कर रहे हैं सब में।
तो नीचे नीचे बराबर है, ऊपर ऊपर क्या होगा, घट जाएगा। क्यों भाई साहब, यही होगा ना, घटाना ये ऑलरेडी माइनस है, ये माइनस हो जाएगा। One upon two minus minus plus one upon two, हर हर बराबर है, अंश अंश जुड़ जाएगा, दो बटा दो बराबर एक आएगा। ये भी क्या आ रहा, वन आ रहा ना। यहाँ पे ध्यान देने वाली बात है, आपको समझना है। अगर आप इस तरह का सब्ट्रैक्ट कर रहे हो तो पहले पद से दूसरा कर रहे हो तो सब में ऐसे करोगे, पहले से दूसरा, पहले दूसरा। और अगर आप दूसरे से पहला कर रहे हो तो सब में यही करोगे। यहाँ पे सिर्फ दूसरे की बात नहीं है, यहाँ पे आप कोई भी पद एक दूसरे से घटाओगे तो क्या होंगे, ये बराबर होंगे। आगे भी ऐसे कर लो, वन ही आएगा। अगर आप माइनस वन अपान टू से माइनस थ्री अपान टू घटाओगे तब भी क्या आएगा, वन आएगा। यानी ये क्या है, समांतर श्रेणी है। क्या है, समांतर श्रेणी है। अगर इसमें से प्रथम पद ए और अंतिम, ओ सॉरी अंतिम नहीं, कॉमन डिफरेंस डी पूछा जाए तो क्या होगा बताओ। चलो देखो बच्चा, जो सबसे पहले होता है उसे ए से लिखते हैं, वो प्रथम पद होता है। तो थ्री अपान टू क्या है, इसका प्रथम पद है। कॉमन डिफरेंस क्या होता है, डी का मान वही होता है, ये जो भाई मैं घटा घटा के निकाला हूँ वो डी का मान है। ये आंसर हो गया, ठीक है। तो बच्चों आप लोग लाइव में ज़्यादा संख्या में नहीं जुड़ रहे हो, ये क्लास मैं बहुत लंबी नहीं पढ़ाऊँगा। और अगर आपने इस क्लास को PVRstudy ऐप में लिया है, ऐप में आप देख रहे हैं, तो आप रेगुलर देखें, ईमानदारी से पढ़ें, जिससे आपको सब कुछ समझ में आए, ठीक है। अगर कोई डाउट है तो आप हमें कमेंट करिए, हम आपको बताएंगे। लेकिन आप रेगुलरिटी बनाओगे बच्चा तभी कुछ होगा, नहीं कुछ होगा नहीं। हाँ, इसलिए आप रेगुलरिटी बनाओ और रेगुलर पढ़ो एक निश्चित टाइम से और ढंग से पढ़ो अच्छे से। तो चलिए फिर आज की क्लास यहीं तक ख़त्म करते हैं, आधे घंटे हो चुके हैं। क्लास तो एक घंटे होती, लेकिन आप लोग की संख्या रहेगी जब तब। भाई अगर 150 बच्चे भी नहीं है लाइव में तो फिर हम बहुत बड़ी क्लास नहीं चलाएंगे। और अगर आप PVRstudy ऐप में देख रहे हैं तो आप अगली क्लास देखिए, आपको तुरंत अगली क्लास मिलेगी। अभी जस्ट हम आ रहे हैं अगली क्लास लेके तुरंत। लेकिन अगर आप यूट्यूब पे हैं तो कल अगले दिन देखना आप सुबह। हाँ, अगर आप हर दिन क्लास लेना चाहते हैं तो आप डिस्क्रिप्शन में दी गई लिंक से PVRstudy का टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करें और बिल्कुल फ्री पढ़ते रहें। किसी प्रकार की सहायता के लिए आप इस व्हाट्सएप नंबर पे अपना नाम, क्लास का नाम और अपने ज़िले का नाम लिख के भेज देंगे।
तो आपको व्हाट्सएप ग्रुप में जोड़ दिया जाएगा, आपको क्लास की लिंक मिलेंगी। लेकिन याद रहे कि बिना क्लास ज्वाइन किए आपको कोई भी सवाल का डाउट नहीं बताया जाएगा। तो भाई सवाल डाउट पूछने के लिए pvrstudy ऐप में क्लास ज्वाइन करिए, बाकी आप नॉर्मली क्लास यूट्यूब वाली देख सकते हैं हर रोज़। पूरी क्लास देखने के लिए प्रेम पूर्वक आपको बहुत बहुत धन्यवाद। तो फिर मिलेंगे नेक्स्ट क्लास में जल्दी ही। अगले दिन देखो टाइम चेंज हो जाएगा तो हम आपको बताएंगे, आप कमेंट करना, हम आपको रिप्लाई कर देंगे, ठीक है। किसी भी वीडियो में pvrstudy के आके कमेंट करना। मेरा नाम है rajkumar, आज के लिए बस इतना ही।